हेलो एवरीवन, आज है 26 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Infibeam एवेन्यू के बारे में। 43 रुपीज़ का शेयर है, बड़ी तेज़ी हमें कल यहाँ पर देखने को मिली ज़रूर है और वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Infibeam एवेन्यू में खरीदारी के मौके हैं कि नहीं और जिन लोगों ने खरीदारी करके रखी है उनको यहाँ पर क्या करना चाहिए। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Infibeam एवेन्यू का शेयर 43 रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो 10 से 11% का ग्रोथ है। 40 रुपए से भी नीचे शेयर ट्रेड कर रहा था, तेजी बनी थी, वापस टूट गया ये, वापस तेजी बनी। देखो 40 रुपए पर पहुंचते ही दोबारा बाउंस बैक कर लिया इसने। पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में Infibeam एवेन्यू के शेयर में तकरीबन तकरीबन 11% का ग्रोथ है, लेकिन ग्राफ काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आप देखो हर बार तेजी आई गिरावट आई, तेजी आई गिरावट आई, तेजी आई गिरावट आई। स्विंग ट्रेडिंग का ये शेयर है। यहाँ पर अगर आपको Infibeam एवेन्यू का शेयर चालीस रुपए के नीचे मिलता है तो खरीदारी के मौके हैं और 43, 44 रुपीस का जो लेवल है वो प्रॉफिट बुकिंग का लेवल है। 45 रुपीस का मान के चलो या आसपास 45 रुपीस का जो लेवल होगा वो प्रॉफिट बुकिंग का लेवल होगा और चालीस रुपए के नीचे खरीदारी का लेवल है। यहाँ पर तीन साल की बात करें तो हालत Infibeam एवेन्यू की ये है कि 105% का ग्रोथ ज़रूर आया है। तेरह रुपए का शेयर था, पचपन रुपए तक पहुंचा, वापस टूट गया, वापस तेजी दिखाने की कोशिश कर रहा है। सेक्टर की बात करें तो भैया सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट बनाने वाली ये कंपनी है और वॉल्यूम्स इसके पैंसठ लाख के आसपास नजर आए हैं। धीरे धीरे वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं। मिड कैप शेयर है, 5,635 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। शेयर होल्डिंग की बात करने जाए तो 31.07% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है और तो और एफ के पास भी 7.59% की होल्डिंग है। एक बड़ी खबर आने वाली है बहुत जल्दी कि भैया 31 जनवरी को पाँच दिन बाद, मतलब चार पाँच दिन बाद Infibeam एवेन्यू की बोर्ड मीटिंग होने वाली है और वहां पर बोनस इश्यू और फंड रेजिंग को लेकर चर्चा हो सकती है। बोनस इश्यू और फंड रेजिंग, आप देख सकते हैं कि 31 January to consider approval a proposal for issue of bonus share to existing share holder of the company. The board will also consider, अगर हम बात करने जाए तो भैया फंड रेजिंग, बोनस इश्यू, कई सारी चीजें कंपनी कर रही है। अगर बोनस की मैं बात करूं तो भैया पिछले साल इन्होंने बोनस दिया था, दोबारा बोनस मुझे लगता है कि बहुत ही कम चांसेस है। हंड्रेड परसेंट लोग according to money control user यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह दे रहे हैं Infibeam एवेन्यू में। यहाँ पर अगर हम देखें तो ईसॉप के थ्रू कंपनी के एम्प्लॉयज़ के द्वारा काफ़ी बड़ी खरीदारी हमें देखने को मिली भी थी। रेवेन्यू लगातार इनके बढ़ रहे थे, टूट गया लेकिन फिर से रेवेन्यू बढ़ना शुरू हो चुका है, जो कि अगेन एक अच्छा संकेत है इनके लिए। प्रॉफिट्स की मैं बात करूँ तो प्रॉफिट भी टूट गए थे लेकिन अब फिर से बढ़ना शुरू हो चुके हैं। सालाना साठ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कंपनी कमा रही है। Infibeam एवेन्यू खरीदारी करने का सही मौका है क्योंकि शेयर अभी भी ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, लेकिन देखो प्राइस देखने में लगता है फोर्टी थ्री रुपीज़ सस्ता है, लेकिन अगर हम वैल्यूएशन की बात करें तो महंगा है। पचहत्तर का इसका पी है, जबकि सेक्टर पी थर्टी एट का है। तो कह सकते हो कि भैया महंगा तो है Infibeam एवेन्यू का शेयर। 45% एनालिस्ट आपको खरीदारी करने की सलाह यहाँ पर दे रहे हैं। कोई भी रेड फ्लैग हालांकि अभी तक यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है। Infibeam एवेन्यू की मैं बात करने जाऊं तो देखो, अगर मैं इनके बोनसेस की बात करूं, बोनस की बात करूं तो कंपनी ने बोनस जो है वो पिछले फरवरी में ही दिया था, मार्च में दिया था, कह सकते हो आप इसको। अगर आपके पास पाँच, आपके पास अगर सौ शेयर थे तो आपको आपके शेयर दो सौ हो गए यहाँ पर, लेकिन जब बोनस दिया था तब शेयर सौ रुपये के आसपास भी ट्रेड कर रहा था। तो देखा जाए तो जिस प्राइस पे बोनस दिया था अभी भी उस प्राइस से नीचे है ये शेयर। सौ रुपये के ऊपर था जब इसने बोनस दिया था, अभी भी देखा जाए तो उस प्राइस से नीचे है Infibeam एवेन्यू का शेयर। देखो मुझे Infibeam एवेन्यू पसंद आता है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए, मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी उतना ज़्यादा कंसिडर नहीं कर रहा हूँ। रीज़न ये है कि भैया टूटा है ये शेयर, इससे पहले भी अगर हम देखें तो ये उस प्राइस पर ट्रेड कर रहा था जो काफ़ी अच्छा प्राइस था। इवन अगर हम 10 साल का इसका ग्राफ देखें तो दो सौ बाईस रुपये का ये शेयर था 2018 में। हालांकि उसका डबल कर लो आप, मतलब चार सौ पचास रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था ये शेयर। बोनस के बाद ये हाँ कह सकते हैं कि हाँ आधा हुआ है और अभी उसी प्राइस को कंसिडर कर सकते हो आप यहाँ पर। Infibeam एवेन्यू में ये भी खबर है कि भैया रिलायंस का भी काफ़ी भैया मेजर इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर देखने को मिल रहा है और आने वाले समय में और ज़्यादा बड़ा इन्वॉल्वमेंट रिलायंस जियो में आपको देखने को मिल सकता है। Infibeam एवेन्यू कंपनी मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत बुरी कंपनी है, मुझे लगता है कि बहुत ही बेहतरीन कंपनी है ये और काफ़ी सारे मौके आपको मिलेंगे खरीदारी करने के भी और बिकवाली करने के भी। तो चीज़ों को ज़रा सोच समझ के यहाँ पर आप इन्वेस्ट करिएगा। मेरे हिसाब से अगर आप ग्राफ को एक बार फॉलो करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ आ जाएगा कि आपको कहाँ खरीदना है और कहाँ बेचना है। ग्राफ देखोगे तेज़ी गिरावट तेज़ी गिरावट वाला ही खेल चला है यहाँ पर। नीचे से बाइंग आती है, ऊपर से बिकवाली आती है। लॉन्ग टर्म का शेयर मुझे अभी के लिए नहीं लग रहा है, ठीक है, अभी के लिए मुझे ये लॉन्ग टर्म का शेयर नहीं लग रहा है। मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म में ही मौके हैं यहाँ पर, लॉन्ग टर्म में अभी उतने ज़्यादा मौके मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं Infibeam एवेन्यू को लेकर। अगर हम बात करने जाए इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर कि भैया इन्होंने क्वार्टर थ्री के नतीजे की अगर मैं बात करने जाऊँ तो इनकी जो बोर्ड मीटिंग है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी को होने वाली है और वहाँ पर बहुत कुछ डिस्कस होगा। पहला इनका क्वार्टरली रिजल्ट्स आएगा, दूसरा भैया डिविडेंड होगा, तीसरा बोनस इश्यू होगा, चौथा फंड रेजिंग होगा।
तो कई सारी बड़ी खबरें आपको 31 जनवरी के दिन देखने को मिलने वाली है और 31 जनवरी के दिन कंपनी बड़ा धमाका कर सकती है। और जनरली देखने को मिलता है कि जब इस तरीके की खबरें आना शुरू होती है तो शेयर नतीजे से पहले ही भागना शुरू कर देता है। और ये जो तेज़ी आपको देखने को मिली है वो उसकी वजह भी ये है कि कंपनी के नतीजे आने वाले हैं, कंपनी में बोनस की भी बातचीत हो रही है, डिविडेंड भी हो रहा है, फंड रेजिंग भी हो रही है, सब कुछ एक ही दिन देखने को मिलेगा और एक भी अच्छी खबर दोबारा इसको ऊपर की तरफ लेके जा सकती है। लेकिन मैं खरीदने की सलाह सलाह बिल्कुल भी नहीं दे रहा हूँ। अगेन ये सुन के काफ़ी लोग कहेंगे अच्छा मैं जाके खरीद लूँ, मत खरीदना अभी। चालीस रुपये के नीचे मिलता है तो रिस्क ले सकते हो, चालीस रुपये के ऊपर मेरे हिसाब से यहाँ अगर आप चालीस रुपये से ऊपर खरीदते हो तो ये है कि रिस्क ज़्यादा है, उसके सामने भैया रिवॉर्ड उतना अच्छा नहीं है। तो इसीलिए मेरी एक ही सलाह होगी, चालीस रुपये के नीचे अगर मिलता है तो एक बार के लिए आप रिस्क ले सकते हो यहाँ पर, लेकिन चालीस रुपये से ऊपर अगर आप खरीदने की कोशिश करोगे तो हो सकता है कि जब टूटना शुरू हो तो फंस के रह जाओगे आप यहाँ पर। ग्राफ आप चाहे तो ऑब्जर्व कर लेना, और प्रीवियसली भी ये सारी चीज़ें देखने को मिली है। और Infibeam एवेन्यू डेफिनेटली मुझे लगता है कि स्विंग ट्रेडिंग का बहुत ही बेहतरीन शेयर है, और पता नहीं क्यों बात जिसमें भी मुकेश अंबानी जी का इन्वॉल्वमेंट होता है वो स्विंग ट्रेडिंग का बेहतरीन शेयर माना जाता है। चाहे हम आलोक इंडस्ट्रीज़ की बात करें, हर बार टूटता है, हर बार तेज़ी दिखाता है। चाहे हम टीवी एटीन की बात करें, वहाँ पर भी यही वाला माहौल देखने को मिल जाता है। चाहे हम हाथवे की बात करें, तो अभी तो मैं भैया Infibeam एवेन्यू की ही बात करूंगा और मैं ये कहूंगा अभी के लिए कि एटलीस्ट थर्टी फर्स्ट जनवरी का इंतज़ार करना चाहिए, तब तक इंतज़ार करिए। और अगर शेयर पैंतालीस रुपये के ऊपर निकलता है तो एक बार के लिए प्रॉफिट लेके निकलने का वक्त होगा, ना कि खरीदारी करने का। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Infibeam एवेन्यू के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.